इस वक्त मैं जो है वो उस गांव में मौजूद हूं जहां पर सबसे पहले जो है भेड़ियों का आतंक आया। सबसे पहले भेड़ियों ने जहां पे लोगों को अपना शिकार बनाना शुरू किया। इस पूरे इलाके में ऐसे दर्जनों गांव है जहां पर भेड़ियों का आतंक था और अभी भी वो आतंक कायम है। तमाम लोग हमारे साथ मौजूद हैं, इन लोगों से बात भी करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि अब आतंक जो है अब इन गांव से क्या शिफ्ट हुआ है या नहीं हुआ है। लेकिन उससे पहले जो है कुछ बड़ी खबरें आपको बताते हैं इस पूरे मामले में। आदमखोर भेड़ियों को गोली मारने के ऑर्डर दिए गए हैं, कोई उपाय नहीं बचे तो सीधे गोली मारो। सीएम के सख्त निर्देश है कि अगर कोई उपाय नहीं बचता है तो सीधे गोली मार दिया जाए। इतना ही नहीं, योगी ने यह भी कहा है कि जंगली जानवरों का खौफ किसी भी कीमत पर खत्म किया जाए। तो ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो है इसको लेकर सख्त निर्देश दे रहे हैं, लगातार बैठकें कर रहे हैं। यूपी में भेड़ियों के हमलों की घटनाओं को लेकर लगातार सीएम जो है वो एक्शन में है। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से कोई एक्सपर्ट, कई सारे एक्सपर्ट जो है उनको बहराइच भेजा गया है। सीएम योगी ने कहा कि सीएम ने कहा कि हर हाल में जो है आदमखोर भेड़िए पकड़े जाए। बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं। सीएम ने यह कहा है कि जो है किसी भी कीमत पर ये जो भेड़िए हैं, आदमखोर भेड़िए, ये बक्से नहीं जाएंगे, इनको पकड़ा जाना चाहिए। आप लोग क्या लगता है?
जी, बात तो उनकी भी सही है, जो भी कह रहे हैं प्रशासन पूरी तरह से अपना काम कर रहा है, लेकिन जिस गांव में आप इस समय खड़े हैं ये गांव इतना संवेदनशील है कि कभी भी घटना हो सकती है।
जी।
आए दिन रात कभी भी एक बजे दो बजे, एक तो बैकवर्ड एरिया है, सभी घास फूस का मकान है, यहाँ पे कभी भी अटैक हो सकता है। दूसरा, अभी तो एक जानवरों का अत्याचार चल ही रहा था, आतंक चल ही रहा था। अब एक तो फसल देखने अगर नहीं जाते हैं तो फसल का नुकसान, दूसरा अगर जो जाते हैं तो जान के जान का नुकसान।
जान का नुकसान। बड़ी बात कह रहे हैं, कह रहे हैं कि अगर वो बाहर घर से नहीं निकलते हैं तो फसलों का नुकसान होता है।
इस हाल में हम क्या करें?
अब सीएम ने कह दिया साहब की जो है गोली मार दी जाए। आपको लगता है कि अगर ये इतना खतरनाक, इतना खूंखार, इतना आदमखोर हो गए कि इनको गोली मार देना चाहिए?
जी जी बिल्कुल मारना चाहिए।
हाँ हाँ
जी बिल्कुल गोली मारना चाहिए। सर मैं राम नरेश।
जी बताइए। अब जी हम ये जानना चाहते हैं कि जो फैसले अब लिए जा रहे हैं, सीएम योगी सख्त हो गए हैं, ये जो आदेश दिया है कि आदमखोर भेड़ियों को गोली मार दी जाए, उससे आप लोग सहमत है क्या?
बिल्कुल सहमत है, बिल्कुल सहमत, तुरंत मारा जाए क्योंकि जान से बढ़
आप लोग सहमत है भैया कि गोली
जी जी सही बात है, सही बात है, बिल्कुल सही बात है जी, सही बात है जी जी।
ये अब क्योंकि पकड़ में नहीं आ रहे हैं भेड़िए तो मार देना चाहिए।
हाँ मार दी।
आपको लगता है भैया कि जिस तरह के भेड़िए का आतंक है, वन विभाग इतनी कोशिशें कर रहा है, उसके बावजूद भी पकड़ नहीं पा रहा, तो अब मारना चाहिए इनको गोली?
मार देना चाहिए,
नरसंहार कर रहे इसलिए मार देना चाहिए। बिल्कुल छोड़ना बिल्कुल नहीं चाहिए, जो नरसंहार करे उसको तुरंत मार देना चाहिए,
मार देना चाहिए।
हाँ नहीं तो कोशिशें तो हो रही थी पकड़ने की, इतने लंबे समय से वन विभाग कोशिश कर रहा था,
बिल्कुल मारना चाहिए। जिसमें सुरक्षा गार्डों की हर विलेज में और कुछ सुरक्षा कर्मी बढ़ाए जाएं ताकि जब तक सुरक्षा कर्मी यहाँ तक पहुँचते हैं तब तक भेड़िया तो निकल जाता है।
और इसलिए कह रहे हैं कि बहुत लंबा एरिया है, क्योंकि बहुत बड़ा एरिया है, तो इस जगह से हो रही है।
पच्चीस तीस किलोमीटर का एरिया है सर।
नहीं नहीं कुछ अधिकारी कर्मचारी जैसा सीधे जाते हैं, रोड से निकल जाते हैं, तो यहाँ भी तो रुकना चाहिए।
हाँ तो प्रॉपर कॉम्बिंग नहीं कर रहे हैं आप कह रहे हैं?
एक, एक आध रात।
जी बिल्कुल।
जी जी यहाँ कैंप नहीं कर रहे हैं, यहाँ कैंप नहीं कर रहे हैं।
हाँ
और लाइट की समस्या तो ये देखिए, ये जो सारे खंभे हैं, दस बारह खंभे हैं, इस पे कोई भी स्ट्रीट लाइटें नहीं है।
जी वो सीएम तो लगातार कह रहे हैं कि हर जगह लाइट हो, प्रकाश की व्यवस्था हो।
ये देख लीजिए, यहाँ रात में पूरा अंधेरा रहता है, यहाँ तो पूरा अंधेरा रहता है।
चाचा आप क्या चाहते हो, गोली मारना चाहिए देखते हुए भेड़िए को जो आदमखोर हो गया है?
ये ये सभी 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 खंभों पे लगना चाहिए, ये
जी जी नहीं तो आपको आप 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 थोड़ा सा आगे आइए भैया, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि जिस तरह के निर्देश दिए गए हैं मुख्यमंत्री योगी की तरफ से, आप लोग इसको देख के क्या सोचते हो कि लगता है कि इतने खूंखार हो चुके हैं, आदमखोर हो चुके हैं, खून लग चुका है कि मुंह में कि गोली मारना ही उपाय है?
ये खंभे जी बिल्कुल, लॉ
हाँ, गोली मार गोली मार दें
और कोई उपाय नहीं है।
ऑर्डर देना चाहिए, बिल्कुल ऑन the shoot.
गोली मारना चाहिए, बिल्कुल गोली मारना।
और कोई उपाय नहीं आपको लगता है? तो ये तमाम जो लोग हैं, जैसे आप आ जाइए, आ जाओ, आ जाओ, हम ये जानना चाहते हैं कि जिस तरह से सीएम जो है इसको लेकर बहुत सख्त है, लगातार बैठकें कर रहे हैं, कल रात में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, तो आपने आप, आप कह सकते हैं?
जी ऐसे ही है कि झोपड़ी मड़ैया है उसमें रात को बैठे बचाते हैं क्या सोएं कि बचाएं घर को।
हाँ, तो ये परेशानियां हैं यहाँ की लोगों की और ये मानते हैं कि जो सीएम ने निर्देश दिया है वो जरूरी है। लेकिन हम आपको सीएम के एक्शन से जुड़ी हुई कुछ बड़े डिटेल्स जो है वो बताते हैं कि सीएम ने क्या-क्या कुछ बैठकों में निर्णय लिए हैं। और यूपी में जंगली जानवरों के आतंक पर जो है एक बड़ी बैठक हुई है कल शाम को। भेड़िया, तेंदुआ और बाघ के हमलों पर चर्चा हुई इस बैठक में। मीटिंग में कई जिलों के अधिकारी शामिल हुए। अधिकारियों को रात में गश्त बढ़ाने के निर्देश दिए गए। गांव में जागरूकता अभियान चलाने के भी निर्देश दिए गए। जहां जरूरत हो वहां अधिकारी रात में कैंप करें, ये सख्त निर्देश है सीएम के। अगर पकड़ने में नाकाम होते हैं तो फिर गोली मार दें। तो जो बातें हम कह रहे थे, लगातार सीएम जो है निर्देश दे रहे हैं कि किस तरह से इन भेड़ियों को पकड़ने के लिए कोशिशें जो की जानी है वो किया जाए। अब हम चलते हैं अपने सहयोगी हिमांशु के पास, जो इस वक्त उस गांव में मौजूद है जहां दो दिन पहले ही भेड़िए ने एक बच्ची को अपना शिकार बनाया था। जैसा गुस्सा वहां के लोगों में दिखाई दे रहा है, कुछ वैसा ही गुस्सा जो है यहाँ के लोगों में भी दिखाई दे रहा है। इनका भी कहना है कि वो गांव है जहां पे तिरपन दिन से लगातार लोग जो है खौफ के साये में जी रहे हैं। इस भेड़िया के ऑपरेशन से जो अपडेट है बड़ी, वो आपको पहले बताते हैं। खूंखार भेड़ियों के हमले की रेंज जो है वो अब बढ़ गई है और कहा जा रहा है कि जो आतंक का दायरा है वो अब गांव बावन गांवों तक फैल चुका है। हैरान करने वाली बात यह भी है कि जो लोकेशन कल ट्रैक की गई और जो परसों लोकेशन ट्रैक की गई उसमें करीब 40 किलोमीटर का अंतर है, यानी का यानी कि फासला जो है अब बहुत ज्यादा बढ़ गया है, दायरा बहुत ज्यादा बढ़ गया है। ये हो सकता है कि दोनों भेड़िए, जो दावा किया जा रहा था शासन की तरफ से कि दो भेड़िए हैं, वो अलग-अलग दिशा में चले गए हों, लेकिन अंदेशा तो इस बात का भी है कि क्या पता भेड़ियों की संख्या दो से कहीं ज्यादा हो। लगातार गांव वाले इस बात का दावा कर रहे हैं कि भेड़ियों की संख्या दो से ज्यादा हो सकती है। कुल मिलाकर पहले जो भेड़ियों के हमले का दायरा पच्चीस, पैंतीस गांव का था, वह बढ़कर बावन का हो गया है और हर बीतते दिन के साथ उसका जो हंटिंग एरिया है वो भी बढ़ता जा रहा है। बहुत सारे लोग हमारे साथ हैं और कुछ महिलाएं भी आ गई हैं, इनसे बात करते हैं। माता जी, आपको लगता है कि जो दायरा है बढ़ने का, गांव कई सारे गांव है इसलिए शिकार बढ़ गया है?
क्या बचावा जाए कि मैंने फरहा पर देखी कि कहूँ घर में पहुड़े ना पल्ला ना दरवाजा कहाँ पहुड़ रहा जाए।
जी, तो दिक्कतें आप लोग को हो रही हैं।
मैंने अब लड़का कहाँ बचावे।
इधर साहब
है ये टटिया में है कोनो आड़ आड़ है।
बचाई का करी बहुत परेशान हूँ।
परेशान है। ये देखिए, ये तमाम महिलाएं हैं, वो कह रही है कि बहुत परेशान है। दादी, परेशानी बढ़ गई है आतंक की वजह से, ये भेड़िए की वजह से परेशानियां और बढ़ गई आप लोगों की।
घास फूस हाँ घास जाई।
बस अब आतन परेशानी है इतना रात भर सावन आ जात है।
देखिए, बड़ी बात कह रहे हैं ये लोग कि न रात को सो पाते हैं, न दिन भर इनको घरों में रहना पड़ता है, बाहर खेती का नुकसान हो रहा है। ये बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है, आप खेती भी नहीं कर पा रहे, परेशानी हो रही है। और कह रहे हैं कि दायरा बहुत बढ़ गया है, मतलब पहले कुछ ही गांव थे, अब बहुत सारे गांव आ गए हैं, बावन गांव आ गए हैं।
जी जी, जैसे आप खेतों में रात को जानवर चले जाते हैं चरने के लिए, हम लोग खेत को जाए तो घर कौन बचाए? अगर वहाँ बचा भी पाते हैं तो यहाँ घर पे रहने वाले जो है तो वो छुट्टा रह जाते हैं, और जो भंडा तार कुछ भी लगाओ लेकिन वो बचते नहीं है।
हाँ।
हमारे कहने का मतलब ये है कि इस जानवरों की भी कुछ व्यवस्था होनी चाहिए।
अच्छा, एक सवाल ये है कि अच्छा, हम ये पूछना चाह रहे हैं कि आपको लगता है, आप लोग तो यहाँ के पुराने हैं, कि ये जो पूरा इलाका है बावन पचपन गांव का, यहाँ तक पहुंच गया है?
जी बिल्कुल बिल्कुल, आए दिन कहीं ना कहीं। अभी परसों चौथ की बात है, यहाँ पे यहाँ पे दो चार जब लग यहाँ से कुछ जो कुत्ते आवाज कर रहे थे वहाँ पे डंडा लेके दौड़े तो यहाँ पे पीछे वाले एक तो गन्ने की फसल है उसमें जाके घुस जाते हैं।
जी,
मतलब ये एरिया इतना संवेदनशील है कि आए दिन घटना हो सकती है।
तो बड़ी बात है, ये एरिया बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, क्योंकि शुरुआत जो है भेड़ियों के हमले की इसी गांव से हुई थी। इसी गांव के पास के गांव में शिकार करने भेड़िए जो है सबसे पहले पहुंचे थे, सबसे पहले अटैक किया था। ये जो दायरा है इनका अब बढ़ गया है, लेकिन क्या कुछ अभी चल रहा है और सबसे बड़ी बात है कि प्रशासन की तैयारी कैसी है, प्रशासन कितना जुटा हुआ है, इसको लेकर हम आपको कुछ जानकारियां देंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि क्या कुछ इंतजाम जो है प्रशासन की तरफ से इन आदमखोर भेड़ियों को पकड़ने के लिए किया गया है। पचास से ज्यादा रेस्क्यू टीम जो है, रेस्क्यू टीम जो एक्सपर्ट के साथ है उसकी व्यवस्था की गई है। तीन सौ पचास से ज्यादा पुलिसकर्मी सुरक्षा में बारह ड्रोन कैमरों से जगह जगह निगरानी की जा रही है। इतना ही नहीं, थर्मल ड्रोन की मदद से इलाके पर नजर रखी जा रही है। चारों तरफ पिंजरे और आठ थर्मोमीटर जो है, थर्मो सेंसर जो है वो लगाए गए हैं। पच्चीस दिन रात पेट्रोलिंग में टीमें जुटी हुई हैं। कछार इलाकों में खेतों में कॉम्बिंग जारी है। टारगेट इलाकों में हाई मास्ट लाइटें लगाई गई हैं। भेड़ियों को बेहोश करने के लिए ट्रैंकुलाइजर एक्सपर्ट्स भी बुलाए गए हैं। तो लगातार सरकार की तरफ से कोशिश है कि किसी भी कीमत पर भेड़ियों को पकड़ा जाए। इसके लिए अब एक्सपर्ट्स की मदद भी ली जा रही है, जो अब तक जो है वो प्रशासन जो लोकल डीएफओ थे उनको उनको लगाया हुआ था, लेकिन अब बाहर से भी एक्सपर्ट बुलाए जा रहे हैं ताकि इन भेड़ियों के आतंक को, खौफ को खत्म किया जाए।